एक आदमी समुद्र की और जाता है तब ही उसका पेर केशी समुद्र जीव के नुकिली चीज से पड़ता है जिसके कारण हो बहुत चिलाने लगता है फिर तुरंथी एम्बुलन्स की मदद से उसे अस्पताल ले जाया जाता है फिर इलाज शुरू कर दिया जाता है पहले इस्प्रे किया जाता है ताकि जो भी चीज पेर में गड़ा है वो आसानी से निकल जाए फिर इस्प्रे करने के बाद इंजेक्शन की मदद से दवाई डालेंगे ताकि जो भी चीज गड़ा है वो आसानी से निकल जाए फिर चिम्टा की मदद से काटो को निकालेंगे एक एक कर सभी काटो को आराम से निकाल लेंगे सभी काटो को निकाल लेने के बाद इसके अंदर की गंदगी को निकालेंगे गंदगी को निकाल लेने के बाद इसे पोच लेंगे अच्छे से पोच लेने के बाद लेजर लाइट का प्रयोग करेंगे ताकि घाओ सुख जाए घाओ के सुख जाने के बाद मलहम लगाएंगे सभी के उपर मलहम लगा लेने के बाद एक एक करके सभी के उपर मलम लगा लेते हैं मलम लगा लेने के बाद इसे हाथ से अच्छे से लगा लेंगे ताकि सभी घावों के उपर मलम अच्छे से लग जाए मलम अच्छे से लग जाने के बाद इसे कुछ समय के लिए छोड़ देंगे फिर इसके बाद घाव ठीक होना शुरू हो जाता है थाइंक्स फोर वाचिंग डोंट फोर्गेट टू सस्क्राइब